प्यारे छात्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम के बविता है, मैं टीए सेमेस को नपात्मी हिलिया दे अपिकाम हूँ, अब मैं आपको कुछ छोटे छोटे प्रश्न पूछूँएंगी, आप उनके उत्तर देने की कोशिश करना, ठीक है? कर हमने क्या सिखा, कर के विडियो में हमने क्या सिखा, यह बिल्कु सही कहा, हमने काल के बारे में जाना, है ना, वर्तमान काल, आप कुछ सगा, बिल्कु सही कहा, भरिश्यकाल, काल के कितने प्रकार है, बिल्कु सही कहा, ती प्रकार है, वर्तमान काल, भरिश्यकाल, आप, बिल्कुल सही कहा आपने बूत काल उसके बारे में सिखेंगे ठीक है बूत काल किसे कहते हैं आप मैं बताते हूं बूत काल याने बीता हुआ समय बीते हुए समय के बारे में क्रिया के जिस रूप से हमें पता चलता है कि यह क्रिया हो चुकी है तब हम उसे कहते हैं बूत काल जैसे कि उधारन के लिए रमेश पटना गया था, गया और था, इन दोन शब्दों से हमें पता चल रहे हैं कि यह क्रिया हो चुकी है, इसलिए वह भूत्का का वाक्य है दूसरा वाक्य, पहले में पटना में पढ़ता था, पढ़ता था और पहले इन दो शब्दों से हमें पता चलता है कि यह अक्रिया हो चुकी है, इसलिए उसे भूतकाल का वाक्य कहती है आज हम भूतकाल के भेद भी जानते हैं, भूतकाल के भेद साथ है, सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्न भूतकाल, अपूर्न भूतकाल और संदिग्द भूतकाल, हेतु हेतु मर भूतकाल, फिर से सुनिए सामान्य भूतकार, आसन्य भूतकार, पूर्ण भूतकार, अपूर्ण भूतकार, संदिक्द भूतकार, हेतु हेतु मर भूतकार इस प्रकार हमें साथ प्रकार इसके सीखने हैं ठीक है? शुरू करते हैं सबसे पहले सामान्य भूतकार से देखिए सामान्य भूतकाल इसकी व्याख्या या परिभाषा इस प्रकार हो सकती है कि जिस क्रिया के भूतकाल में क्रिया के सामान्य रूप से बीते समय में पुरा होने का संकित मिले उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं जिन वाक्यों के अंत में आ, ई, ए, थ, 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 आते हैं विसामाने भुतकाल होता है जैसे कि उधारन में देखिए मैंने गाना गया खिलाड़ी खेलने गए सिता गई त्री राम ने रावन को मारा इन वाक्यों में देखिए अंत में आ, ए, इ ऐसे शब्दा आए है है ना रा, जैसे कि रामने रावन को मारा, आ की बोध हो रहे, इसके अंत में अगर हम था थी, थे भी लगाएंगे तो वही अर्थ हमको बोध होगा, जो कि क्रिया हो चुकी है, पहले ही, मैंने गाना गाया था, खिलाडी खेलने गए थे, सिता गई थी, स्री रामने रावन को मारा अगर आएगा तो भी हमको भूत काल में ही यह क्रिया पूर्ण हो चुकी, इसका बोध हो रहा है, इसलिए इसे सामाने भूत काल कहते हैं, दूसरा है आसन भूत काल, इसकी व्याख्या या परिभाशा इस प्रकार होती है, आसन का अर्थ होता है निकट, जिस क्रिया के अभ क्रिया के जिस रूप से हमें यहाँ पता चले कि क्रिया अभी कुछ समय पहले ही पूर्ण हुई है, उसे आसन भूत काल कहते हैं, उधारन देखिये, मैं अभी हिसार से आया हूँ, मैंने सेब खाया है, अध्यापिका पढ़ा कर आई है, मैं अभी सोकर उठा हूँ, इन वा या बाहर जाकर आने की हो, पढ़ा कर आने हो, कोई भी कारी जहां पे जो भी बताय गया है, वो सबी अभी हभी हो रहे हैं, है ना, अभी हभी हुए ऐसा हमको बोध हो रहा है इनको पढ़ने के बाद, इसलिए ऐसे वाक्यों को पढ़ते ही, हमको समझ लेना कि यहाँ आसन भूतकाल के वाक्य है, तीसरा प्रकार है अपूर्न भूतकाल, क्रिया के जिस रूप कारे के भूतकाल में शुरू होने का पता चले, लेकिन खत्म होने का पता ना चले, उसे अपूर्न भूतकाल कहते हैं, यह उसकी परिभाशा है, जिन वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी रहे थे आदे आते हैं वे अपूर्ण भूतकाल होते हैं वह हाकी खेल रहा था सुनिल पढ़ रहा था इसमें देखिए पूर्ण क्रिया जो है complete नहीं हुए अभी हो रही वहां पर रहा था घूमा था बोलके नहीं बोल रहा है घूम रहा था क्रिया वहां पर अभी भी चल रही पूरा नहीं हो रहा लेकिन उसके जब उसने देखा था तब वह क्रिया चल रही थी ऐसा यहां पर बोध हो रहा इसलिए ऐसे वाक्य पढ़ते ही हमें समझ लेना कि यह अब पूर्ण भूतकाल के वाक्य है चोधा प्रकार जो है देखिए पूर्ण भूतकाल क्रिया के जिस रूप से यहां पता चलता है कि कार्य निश्चित किये गए समय से पहले ही पूरा हो चुका था उसे पूर्ण भूतकाल केते हैं अर्थात क्रिया के जिस रूप से यहां पता चले कि कार्य को समप्त हुए पहुत समय बीच चुका है उसे पूर्ण भूतकाल केते हैं जिन वाक्यों के अंत में था थी थे चुका था चुकी थी चुके थे आदी आते हैं वो पूर्ण भूतकाल होता है उधार नार्त वह दिल्ली गया था भारत 15 अगस्त 1947 को आजात हुआ था उसने शाम को मारा था इन वाक्यों में देखिए यह कब की घटित हो चुकी है संगडनाये हैं पूरा क्रिया कंप्लिट होने के बाद उसके बारे में जब बात कर रहे हो तो इस प्रकार हम उसे बोल सकते हैं इसलिए गया था हुआ था मारा था ऐसा एड में पूरना कंप्लिट क्रिया जब हो जाती हैं तो हम लोग समझना कि यहाँ पूरना भूतकाल का वाक्य है उसके बाद देखिए संदिक्द भूतकाल इसकी बरिभाशा व्याख्या इस प्रकार हो सकते हैं कि क्रिया के जिस रूप से कारे की भूतकाल में पूरा होने पर संदे हो की वह पूरा हुआ था या नहीं उसे संदिक्द भूतकाल कहते हैं जिन वाक्यों के अंत में गा, ग, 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 आदी आते हैं वे संदिक्द भूतकाल होते हैं उधार नर्थ वे क्रिकेट खेले होंगे बस छुट गई होगी यहाँ पर बोले तो उस संगटना के बारे में पूरी definite क्रिया हुई बोलके नहीं बोल स वहां पर हम लोगों संभावता दिखाय देता है संदिक दुता कि खेले होंगे वेक्रिकेट खेले होंगे बस छूट गई होगी लेकिन छूट गई बोलकर डायरेक्ट नहीं बोल सकते क्योंकि वहां उसके बारे में हमें definite information नहीं है definite जानकरी नहीं है ऐसी जब वाक्य होते है हमें समझ लेना चाहिए कि यह संदिक दुध भूत काल के वाक्य है अंत में देखिए हेतु हेतु मत भूत काल इसकी परिभाशा इस प्रकार की जा सकती है कि क्रिया के जिस रूप से यह पता चले की कारे कार्य हो सकता था लेकिन दूसरी कारे की वज़से हुआ नहीं उसे हेतू हेतू मत भूतकाल कहते हैं उदाहरन में देखिए मैं आगरा जाती तो ताज महल देखती सुरेश मेहनत करता तो सफल हो जाता यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती याने पहली क्रिया पर दूसरी क्रिया आधारित है निर्भर है उदेश जो है तभी पूरा होता है जब उसकी शुरुवाद सई हो तो यहां पर मैं अगर आगरा जाता तो ताज महल देखता अगर नहीं गया तो नहीं देख सकता था इस प्रकार यहां पर संभावना बताजे संभावना जो है दूसरी जो संभावना है पहली क्रिया पर आधारित है अगर पहली क्रिया नहीं है तो दूसरी क्रिया का होना का संभावता ही आपर नहीं रहती है इसलिए इसे हेतु हेतु मत भूतकाल कहते हैं प्यारे छात्रों, आज का आपका ग्रह कार्या है, भूत्काल का शाब्दिकर्थ क्या है, भूत्काल के भेद कितने है, पूर्ण भूत्काल के वाक्य पेचानों और हेतु हेतु मत भूत्काल के वाक्य पेचानों, ठीक है, इनके उत्तर आप अपने उत्तर पुस्तिकों में लिकर रखिएगा प्यारे चात्रों इस प्रकार आज हमने भूतकार और भूतकार के छे प्रकार हमने सीखे हैं भूतकार के छे प्रकार कौनकों से हैं सामने भूतकार आसन भूतकार पूर्ण भूतकार अपूर्ण भूतकार संदिक्द भूतकार हेतु हेतुमर भूतकार इस प्रकार हमने छे प्रकार सीखे हैं आशा करती हूं आपको मेरा पाट अच्छे से समझ में आया होगा फिर मिलते हैं आगली कक्षा में बहुत भर धन्यवाद